नमस्कार दोस्तों, तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ivermectin. ivermectin से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। इसमें मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, कैसे ये एक्ट करता है बॉडी में, dose rate इसका क्या है, किस हिसाब से देते हैं, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन किस रूट से लगाया जाता है ये, और प्रिकॉशंस क्या है, किस किस कंडीशंस में नहीं देना है, कौन सी ब्रीड स्पेसिफिक में नहीं देना है। तो पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ivermectin जो है ये एक्टेंडो पैरासिटाइज पैरासिटिसाइड है। इसका मतलब होता है कि ये एक्टो और एंडो पैरासाइट दोनों पे एक्ट करता है। और मेनली जो है ये इसके, इसको आसान भाषा में मैं बताना चाहूँगा तो इसको बोल सकते हैं आप कीड़े मारने की दवाई, या फिर इससे इस टाइप की बीमारी जो है कीड़ों से संबंधित संबंधित बीमारी में इसे इस्तेमाल करा जाता है। मेनली जो है veterinary प्रैक्टिस में ज़्यादातर इसे यूज़ करा जाता है और इसका यूजेस जो है वो सारी ब्रीड्स में नहीं कर सकते हैं और इससे संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ। तो आइए हम देखते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सबसे पहले देखते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, it potentiates GABA release and increasing normal resting potential of post synaptic membrane. तो ये क्या करता है, पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन का रेस्टिंग पोटेंशियल जो है वो बढ़ा देता है, इंक्रीज करता है, and in turn blocking neurotransmission and worms undergo flaccid paralysis. तो मेनली जो है एक्ट ऐसा करता है कि जो वॉर्म्स होते हैं उनका जो है पैरालिसिस कॉज करा देता है गाबा रिलीज के थ्रू। ठीक है, आइए हम आगे देखें। तो इंडिकेशंस, इंडिकेशंस मतलब आप किन किन बीमारियों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो में आ, मतलब veterinary स्पेसिफिक है, जानवरों से संबंधित बीमारियां के लिए है। तो आप देख पा रहे हैं कैनाइन हार्ट वॉर्म डिसीज़ में यूज़ कर सकते हैं इसको, जो कि माइक्रोफिलेरिया, कैनाइन हार्ट वॉर्म डिसीज़ की जो इटियोलॉजी होती है वो माइक्रोफिलेरिया वॉर्म्स होती है। लंग वॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, जीआई निमेटोड, आई वॉर्म के केस में यूज़ कर सकते हैं। फिर सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इसकी ये है कि dose rate, dose rate आप किस हिसाब से देंगे, कौन सी स्पीशीज़ में कितना देंगे। तो मेन जो इसका आइडियल dose rate है ivermectin का वो 10 एम जी प्रति 50 किलो बॉडी वेट है, 10 एम जी पर 50 के जी बॉडी वेट। और या फिर आप उसको 200 माइक्रोग्राम पर के जी भी बोल सकते हैं, या फिर उसको आप 0.2 एम जी पर के जी बॉडी वेट भी कह सकते हैं। ठीक है, तो अगर मान लीजिए एक, एक एम एल में 10 एम जी जो है ड्रग आ रहा है ivermectin, और आपको दो किलो पे लगाना है तो उसको आप 0.2 एम जी दे सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ये जो dose rate है वो ये सारे चीज़ों पे एप्लीकेबल है, cattle, sheep, goat, horse, pig, dog. और ये जो dose rate है किसी कुछ जगह ये dose rate जो है 300 से 600 माइक्रोग्राम पर केजी बॉडी वेट से भी यूज़ करा जा सकता है या करा जाता है वैसे भी, ठीक है। तो आइडियल dose rate हो गया point two M G पर के जी या ten M G पर fifty K G body weight. आइए हम आगे देखें route of administration. Route of administration की बात करें तो ये सब क्यूटेनियस रूट, सबकट जो है दिया जाता है ये इंजेक्शन, या फिर टैबलेट के फॉर्म में दिया दिया जाए तो ओरल इसे दे सकते हैं, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ समझ पा रहे होंगे। प्रिकॉशंस की बात करते हैं। अब प्रिकॉशंस में mainly collie breeds of dog, collie breeds of dog toxic रहती है ivermectin के लिए, तो उन ब्रीड्स में बिल्कुल भी ये यूज़ नहीं करा जा सकता। And the second thing is that should not be given intravenous and intramuscular. ये सिर्फ सब अगर injectable फॉर्म में अगर ivermectin आपको किसी भी एनिमल में यूज़ करना है तो वो सब क्यूटेनियस रूट से ही इंजेक्ट या फिर दिया जा सकता है, एडमिनिस्टर करा जा सकता है। उसके अलावा injectable फॉर्म में इसको ना आईवी दे सकते हैं ना आईएम दे सकते हैं, ठीक है। और या तो फिर आप ओरल दीजिए। तो उम्मीद कर रहा हूँ आप समझ पा रहे होंगे। और ivermectin से रिलेटेड मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। तो thank you, thank you very much.